Hi guys, welcome back to food way to heart. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ये बिल्कुल घर में पड़े हुए सामान से बनाने वाली मिठाई, जिसे हम जब भी मन चाहे बना सकते हैं एंड खा सकते हैं। बनाने के लिए हमें सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी, वो भी ऐसे जो हम सबके घर में हमेशा मौजूद रहते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा गेहूं का आटा, चीनी एंड घी। जो भी आटा आप रोटी बनाने के लिए अपने घर में इस्तेमाल करते हैं उसे ही आप इसे बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम लेंगे ये दो कटोरी आटा। अब हम पानी लेंगे एक कटोरी एंड उससे इस आटे का डो बनाएंगे। जिस तरह का आप अपने रोट घर में रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल वैसा ही डो हमें चाहिए। इस तरह से मिलाते हुए हाथों से गूंथें और इसका नॉर्मल रोटी वाला डो बना लें। जैसे से भी आप रोटी बनाते हैं, नरम या हार्ड ले सकते हैं। अब इसे घी से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमें रोटी बनाने में दिक्कत ना हो। अब हम इस आटे से छोटी छोटी रोटी बनाएंगे। इस मिठाई को बनाने के लिए आप अपने घर में पड़ी हुई रोटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कभी कभी हमारे घर में रोटी बच जाती है तो उससे ये मिठाई बनाई जा सकती है। इसीलिए तो ये बहुत सस्ती और जल्दी बनने वाली मिठाई है। अब इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी रोटी बेल लेंगे और जिस तरह से आप नॉर्मल चपातीस बनाते हैं वैसे ही इसकी चपाती बना लेंगे। इस सारे आटे से हम इसी तरह की चपाती बना लेंगे। आप साइज़ अपनी मनपसंद का रख सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ में बनाई है। और हल्का सा उसे घी से ग्रीस कर दें इस तरह से। अब हम ये बाकी के डो से भी इसी तरह की चपाती बना लेंगे। आप देखेंगे कि कैसे हम बहुत ही कम घी में इस मिठाई यानी लड्डू को तैयार करते हैं। अगर आप चाहें तो इसे ग्रीस करें, नहीं तो आप इसे ऐसे भी एज it is ले सकते हैं बिना घी के। इस तरह से चपाती बनाई हैं, आप देख सकते हैं। और ये हमारे जो टोटल आटे से हमने, ये देखिए, ये टोटल टेन चपाती रेडी की हैं, जिसके लिए हमने लिया था दो कटोरी आटा एंड एक कटोरी पानी। अब हम इन चपातीस को मिक्सर में टुकड़े करके डाल देंगे। थोड़े छोटे टुकड़ों में काटें ताकि मिक्सर में इजीली ये ग्राइंड हो सके।
इस तरह छोटे छोटे टुकड़ों में इसे तोड़ते हुए हम मिक्सर में डाल लेंगे और हाफ़ स्पून के करीब इसमें घी डालेंगे एंड एक कड़छी चीनी। पाँच चपाती डालेंगे तो एक कड़छी चीनी उसमें हम मिलाएँगे एंड आधा चम्मच से आप घी ज़्यादा भी ले सकते हैं, एक चम्मच तक। और आप देख सकते हैं ये हमारा मटेरियल तैयार हो गया है लड्डू बनाने के लिए। अब इसी तरह ही हम बाकी चपाती से भी ऐसा ही मटेरियल तैयार कर लेंगे। इसी तरह छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हुए मैं बाकी की भी मिक्सर में डाल रही हूँ। एक कड़छी चीनी एंड साथ में एक चम्मच या आधी चम्मच घी इसमें डालेंगे। ये लीजिए, हमने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं, अब ये मैंने लिया है हाफ़ कप तिल का पाउडर। जो सफ़ेद तिल हम यूज़ करते हैं ना, वही सफ़ेद तिल को हमने मिक्सर में पीस लिया और उसका पाउडर ही हम मिला रहे हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप डेसिकेटेड कोकोनट यूज़ कर सकते हैं एंड अगर वो भी ना हो तो आप ऐसे भी इन लड्डुओं को बना सकते हैं बिना इसके। और ये हमने लिए हैं खरबूजे के बीज। आपके पास जो भी सामान मौजूद हो और आपको डालना पसंद हो, आप वो इसमें मिला सकते हैं। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे ना डालें। अब हम ये ड्राई फ्रूट्स ले रहे हैं, जो हम लड्डू बनाते हुए उसके ऊपर इसको लगा रहे हैं। इस तरह से अगर आपका ये चिपके नहीं तो आप हल्का सा घी लगा लें, क्योंकि हमने घी की मात्रा बहुत कम डाली है। इस वजह से ये थोड़े से ड्राई ड्राई हैं। थोड़ा सा घी लगाने से ये और अच्छे से बनेंगे। इसी तरह से इस मटेरियल से हम ये ड्राई फ्रूट डालते हुए और छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे। इस तरह से अपने हाथों में थोड़ा मटेरियल लेकर और उसमें जो भी ड्राई फ्रूट आप डालना चाहें वो डालकर दोनों हथेलियों के बीच में रखकर उंगलियों से दबाव देते हुए हम इस लड्डू को शेप देंगे। ये मिठाई इसीलिए ख़ास है क्योंकि हमारे घर में जब भी हम खाना बनाते हैं तो कुछ रोटी बच जाती हैं तो वेस्ट भी हो जाती हैं कभी कभी तो इससे वो वेस्ट भी नहीं होंगी और हमें एक बहुत अच्छी स्वीट खाने को मिल जाएगी। इस तरह से आप अपने लड्डू को गार्निश करने के लिए अपनी पसंद का ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। जैसे कोई भी चीज़ जो आपके घर में अवेलेबल हो, आप वो लगा सकते हैं। मैंने इसके लिए काजू, बादाम एंड साथ में पिस्ता एंड खरबूजे के बीज इस्तेमाल किए हैं।
इस तरह से आप देख सकते हैं, ये लड्डू देखने में जितने सुंदर दिख रहे हैं, खाने में उससे ज़्यादा ही स्वादिष्ट होंगे। मैंने इसमें आधा कप सफ़ेद तिल का पाउडर मिलाया था। आपके पास अगर वो ना हो तो आप डेसिकेटेड कोकोनट को भी आधा या एक कप इसमें मिला सकते हैं। उससे इसमें बहुत अच्छी सुगंध आने लगती है। एंड अगर वो भी ना हो तो जो भी आपके ड्राई फ्रूट हो आप मिला सकते हैं। और अगर वो भी ना मिलाना चाहें तो इसे आप प्लेन भी रख सकते हैं। मैंने लड्डू का साइज़ मीडियम रखा है, जिससे कि जो एक व्यक्ति एक ही बार में खा सके, हमें उतना ही रखना चाहिए। इस तरह से छोटे-छोटे लड्डू हम प्रिपेयर कर लेंगे। दोनों हाथों में रखकर हल्का सा दबाव देंगे चारों तरफ से और ये लड्डू तैयार हो जाएगा। नहीं तो जो लड्डू मेकर आता है आप वो भी ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं अमेज़ोन से। तो इस तरह से जब कोई भी मिठाई घर पर ना हो और हमारा खाने का मन हो तो हम घर में पड़े हुए सामान से इसे बना सकते हैं। तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करें और हमें कमेंट बॉक्स में अपने रिव्यूज़ देना ना भूलें। खुद भी खाएं एंड अपनों को भी खिलाएं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Take care, bye, see you again.